हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः shiv Coaching Classes पर स्वागत है और class-12 physics NCERT में आज एक महत्वपूर्ण टॉपिक पर चर्चा करेंगे। आज हमारा लेंस है प्यारे बच्चों, लेंस के प्रकार, इसको हम पूरा बेसिक से समझेंगे। इसके साथ साथ मैं आपको प्यारे बच्चों यहाँ पर इसके प्रमुख परिभाषिक शब्दावली जो हैं उनको भी चर्चा करेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, अंत तक बने रहिएगा। कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो एग्जाम की दृष्टि से उतना महत्वपूर्ण तो नहीं होता, लेकिन प्यारे बच्चों बेसिक चीज़ें बहुत ज़रूरी है जानना, क्योंकि यदि आप लेंस सूत्र पढ़ रहे हैं और लेंस के बारे में बेसिक चीज़ आपको पता नहीं है तो फिर लेंस सूत्र आप समझ नहीं पाएंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं लेंस। इसके पहले आपने पढ़ा था दर्पण, और दर्पण के बारे में पूरा जानकारी मैंने कंप्लीट करा दिया था। साथ में उससे रिलेटेड जो भी वीडियोज रहे होंगे, मतलब जो भी थ्योरी रहा होगा, जो भी डेरिवेशन रहा होगा, वो चीज़ें करा दी है मैंने। प्लेलिस्ट में आपको क्रम से मिल जाएगी, जा करके देख सकते हैं। शुरू करते हैं लेंस की परिभाषा। लेंस वह समांगी पारदर्शी माध्यम होता है जिसके दोनों पृष्ठ गोली अथवा एक पृष्ठ गोली और दूसरा पृष्ठ समतल होता है। कहने का मतलब एक पारदर्शी माध्यम है, यानी एक मतलब ओर से हम देखें तो दूसरे ओर वो दिखेगा। लेंस का एक पहचान है प्यारे बच्चों, दर्पण में ऐसा नहीं होता। दर्पण में हम एक सिरे से देखेंगे तो वो पारदर्शी नहीं होता, मतलब हम दूसरे ओर नहीं देख पाते हैं। लेकिन लेंस में हम एक ओर से देखेंगे, एक साइड से देखेंगे तो दूसरे साइड की जो वस्तु है वो दिखाई देगी। ये मुख्य रूप से डिफरेंस होता है लेंस और दर्पण में। ठीक है, क्योंकि आपको डायग्राम मिलेगा सेम सेम, तो आप कंफ्यूज मत होना। जैसे मान के चलते हैं प्यारे बच्चों, जैसे आपको पता होगा उत्तल दर्पण भी होता है, उत्तल लेंस भी होता है, अवतल दर्पण भी होता है, अवतल लेंस भी होता है। तो फिर यहाँ पर कंफ्यूजन क्रिएट होता है ना कि दोनों सेम कैसे। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, दर्पण को आप देखोगे तो सीधा आपको प्रतिबिंब दिखेगा, सीधा मतलब दूर की वस्तुएं यदि देखना है तो केवल आप लेंस का ही प्रयोग कर सकते हैं, दर्पण का प्रयोग नहीं कर सकते। दर्पण से सीधा प्रतिबिंब आपका ही दिखेगा, पारदर्शी चीज़ें नहीं दिखेगी, मतलब बाहर की चीज़ें नहीं दिखेगी। लेकिन लेंस ऐसा माध्यम है, यदि हम बीच में लेंस रख दें और एक साइड से देखें तो दूसरी साइड की वस्तु दिखाई देगी। तो यह दोनों जो पृष्ठ होता है इसका गोली भी हो सकता है, दोनों पृष्ठ क्या हो सकता है, गोली भी हो सकता है, या तो प्यारे बच्चों एक पृष्ठ गोली और एक पृष्ठ समतल हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है, या कि दोनों गोली, ऐसा भी हो सकता है, दोनों गोली ऐसा भी हो सकता है प्यारे बच्चों। ये समझ रहे हैं ना। तो ये समांगी पारदर्शी माध्यम होता है जिसके दोनों पृष्ठ, ये आप देख सकते हैं, इसमें भी गोली दोनों पृष्ठ हैं, इसमें भी दोनों पृष्ठ गोली हैं, अथवा एक पृष्ठ गोली या एक पृष्ठ समतल होता है। ठीक है, ये चीज़ है, ये एक माध्यम है। कुल मिलाकर लेंस एक क्या है, माध्यम है। ठीक है, जिसका हम अपने दैनिक जीवन में बहुत ज़्यादा उपयोग करते हैं। ठीक है, सूक्ष्मदर्शी में, दूरदर्शी में, सब में लेंस का प्रयोग किया जाता है। आपके आँख में ज़रा दृष्टि दोष हो जाए, दूर दृष्टि दोष हो जाए, निकट दृष्टि दोष हो जाए, इसके निवारण के लिए भी हम लेंस का प्रयोग करते हैं। तो लेंस एक प्रकार का माध्यम है जो कि एक पारदर्शी माध्यम होता है। यानी पारदर्शी का मतलब समझ ही गए होंगे, हम किसी वस्तु को लेंस के माध्यम से देखें तो वो वस्तु दिखाई दे, वो पारदर्शी है। यदि वो वस्तु ना दिखाई दे तो अपारदर्शी हो जाएगा। तो लेंस एक पारदर्शी होता है जो कि किससे मिलकर बना होता है, या तो दोनों पृष्ठ उसके गोली होंगे, या तो एक गोली पृष्ठ होगा और एक समतल पृष्ठ होगा। लेंस को दो भागों में बांटा गया प्यारे बच्चों, एक तो आपका उत्तल लेंस और दूसरा अवतल लेंस। उत्तल लेंस का मतलब क्या है, देखिएगा, मेन इसके परावर्तक पृष्ठ से ही होता है, अपवर्तक पृष्ठ, परावर्तक पृष्ठ तो नहीं मानेंगे, अपवर्तक पृष्ठ मानेंगे क्योंकि इसमें अपवर्तन होता है, ठीक है। तो उत्तल लेंस उस लेंस को कहते हैं जो बीच में मोटा और किनारों पर पतला होता है। बीच पे मोटा रहेगा प्यारे बच्चों, किनारों पर पतला। जैसे मैंने डायग्राम बनाया था, ये आप देख सकते हैं, ये आपका जो लेंस है, ये कौन सा लेंस है, उत्तल लेंस। बीच में कहा गया मोटा, बीच में आप मोटा बनाओ और किनारों पर पतला, तो ये आपका बन गया उत्तल लेंस। क्या बना प्यारे बच्चों, उत्तल लेंस। उत्तल लेंस वह लेंस होता है जो बीच का भाग जिसका मोटा होता है, ये बीच का भाग मोटा है और किनारों पर पतला होता है, उसे हम कहते हैं उत्तल लेंस। ये तीन प्रकार का होता है। कितने प्रकार का? तीन प्रकार का। पहला है उभयोत्तल लेंस। उभयोत्तल लेंस का मतलब ये होता है प्यारे बच्चों, जिसके दोनों जो पृष्ठ होते हैं वो दोनों के दोनों उत्तल हों, यानी उभरे हुए हों, समझ रहे हैं ना। उस उत्तल लेंस को उभयोत्तल लेंस कहते हैं जिसके दोनों पृष्ठ उत्तल होते हैं। इसके दोनों पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या समान या असमान हो सकती है। देखिएगा यहाँ पर मैं आपसे बताना चाहता हूँ, उभयोत्तल लेंस जिसके दोनों पृष्ठ उत्तल हो, ऐसा। ये एक पृष्ठ हो गया, दूसरा पृष्ठ ये, तो ये दोनों पृष्ठ आपका उत्तल है, उभरा हुआ है, तो इसे हम कहेंगे उभयोत्तल लेंस। क्या? उभयोत्तल लेंस। दूसरा है समतलोत्तल लेंस। क्या? समतलोत्तल लेंस। उस लेंस को समतलोत्तल लेंस कहते हैं जिसका एक पृष्ठ समतल और दूसरा पृष्ठ उत्तल होता है। देखिएगा, एक पृष्ठ समतल और दूसरा पृष्ठ उत्तल। समतल का मतलब प्यारे बच्चों ये आपका सीधा समतल, और एक पृष्ठ कैसा होना चाहिए, उत्तल होना चाहिए, तो ये आपका कहला गया समतलोत्तल। उभयोत-, उभयोत्तल में आपने क्या देखा था, दोनों आपका उत्तल होना चाहिए, यानी दोनों उभरा हुआ होना चाहिए, ऐसा, ठीक है, दोनों उभरा होना चाहिए, तो ये आपका उभयोत्तल है। क्या? उभयोत्तल है। ये समतलोत्तल है। समतलोत्तल में एक समतल और एक उत्तल, एक समतल और एक उत्तल, तो समतलोत्तल है। उभयोत्तल में क्या है प्यारे बच्चों, दोनों उभरा हुआ है, ये दोनों के दोनों भाग क्या है, उभरे हुए हैं, इसे बोलेंगे उभयोत्तल। अवतलोत्तल किसे कहेंगे, तो एक अवतल और एक उत्तल। क्या? एक अवतल और एक उत्तल। तो उत्तल तो मान लीजिए ये आपका उत्तल है, ठीक है ना, ठीक है, ये आपका यदि मान लीजिए भाग उत्तल है, यानी इसका ये परावर्तक पृष्ठ है, और इसमें ऐसा बना दें प्यारे बच्चों, एक अवतल, ये वाला अवतल और एक उत्तल।
अवतल का मतलब दबा हुआ, यदि ये भाग है दबा हुआ है। उत्तल प्यारे बच्चों उभरा हुआ है, चाहे ऐसा भी लेंगे, इसका परावर्तक पृष्ठ हो, अपवर्तक पृष्ठ हो, ठीक है। तो एक हमारा अवतल और एक उत्तल, यानी बाहर का उत्तल हुआ और एक अवतल। तो जिसके दोनों पृष्ठ किस प्रकार से हों, एक अवतल हो और एक उत्तल पृष्ठ हो, तो ये जो है अब तो अवतलोत्तल लेंस कहलाते हैं। तीनों लेंस यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये पहला है उभयोत्तल, दोनों आपका प्यारे बच्चों क्या है, उत्तल पृष्ठ है। इसमें एक उत्तल पृष्ठ और एक समतल है, तो इसलिए समतलोत्तल। और इसमें देख सकते हैं प्यारे बच्चों, एक आपका बाहर का उत्तल है और अंदर का अवतल है। इस प्रकार से उत्तल लेंस को तीन भागों में बांटा गया है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं प्यारे बच्चों अवतल लेंस। अवतल लेंस की परिभाषा क्या है कि अवतल लेंस में बीच का जो भाग होता है वो दबा हुआ होता है और किनारों का जो भाग होता है, यानी किनारे वाले भाग होते हैं, वो उभरे हुए होते हैं, यानी मोटा होता है। ठीक है, क्लियर है। अभी आपने उत्तल लेंस देखा, उत्तल लेंस में क्या था कि बीच का भाग उभरा हुआ यानी मोटा होता है, किनारों पर पतला, ठीक है। लेकिन अवतल में उल्टा होता है, बीच में पतला होता है, किनारों पर मोटा होता है। ठीक है, अवतल लेंस का पहचान है, बीच पर क्या होगा, पतला होगा और किनारों पर मोटा होगा। इसके भी तीन होंगे। उभयावतल, क्या, उभयावतल लेंस। उभयावतल में यानी दोनों जो आपका पृष्ठ होगा वो दोनों का दोनों अवतल होगा। दोनों जो पृष्ठ होगा प्यारे बच्चों, दोनों का दोनों क्या होगा, अवतल होगा, उसे बोलेंगे हम क्या, उभयावतल। मतलब जैसे हम देख देख सकते हैं यहाँ पर, ये आपका अवतल है, ये भी आपका अवतल है, दोनों पृष्ठ अवतल है, तो इसे बोलेंगे उभयावतल। क्या बोलेंगे, उभयावतल। समझ गए कुछ, उभयावतल, दोनों पृष्ठ अवतल हो, दोनों पृष्ठ अवतल हो। समत, यहाँ पर समतलावतल, समतल और अवतल, एक पृष्ठ समतल है, एक पृष्ठ समतल है प्यारे बच्चों, और एक पृष्ठ अवतल है, एक पृष्ठ समतल है और एक पृष्ठ अवतल है, उसे बोलेंगे समतलावतल लेंस। समझ रहे हैं। और उत्तलावतल लेंस, एक उत्तल है, यहां पर मान के चलते हैं ये उत्तल है, और आगे बढ़ा दें फिर ये आपका अवतल है, तो ये आपका उत्तल है और फिर अवतल है, इसे बोलेंगे उत्तलावतल, उत्तल और अवतल, उत्तलावतल यानी उत्तल और अवतल लेंस, यानी एक पृष्ठ आपका उत्तल है और दूसरा पृष्ठ आपका अवतल है, उसे बोलेंगे उत्तलावतल लेंस। उस अवतल लेंस को उत्तलावतल लेंस कहते हैं, जिसका एक पृष्ठ उत्तल और दूसरा पृष्ठ अवतल होता है। उत्तल पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या अधिक तथा अवतल पृष्ठ की वक्रता त्रिज्या कम होती है। तो ये आपको पता हो गया लेंस दो प्रकार से, उत्तल लेंस, अवतल लेंस। उत्तल लेंस में बीच का भाग मोटा, किनारों पर पतला, और अवतल में बीच का भाग पतला, किनारों पर मोटा होता है। इन तीनों के तीन तीन भाग होते हैं। तीनों भागों को आपने समझ लिया। अब इसके कुछ पारिभाषिक शब्दावली देख लेते हैं जो कि काम की चीजें हैं मुख्य रूप से। देखिएगा प्यारे बच्चों, पहला हमारा मुख्य अक्ष। मुख्य अक्ष तो आप दर्पण का मुख्य अक्ष कुछ और था, ठीक है, अब ये लेंस का मुख्य अक्ष कुछ और होगा। ठीक है, तो किसी भी लेंस में दोनों पृष्ठों के वक्रता केंद्रों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा को मुख्य अक्ष कहते हैं। अब वक्रता केंद्र क्या है प्यारे बच्चों, आपको पता है लेंस दो, दो परावर्तक पृष्ठ से मिलकर बना होता है। अब दोनों परावर्तक पृष्ठ की वक्रता केंद्र अलग-अलग होंगे। कैसे? जैसे मानकर चलते हैं, थोड़ा सा यहाँ पर आप समझेंगे डायग्राम आसानी से बन जाएगा। छोटा सा हम लेंस बनाते हैं, ये हम छोटा सा लेंस बना दिए। ठीक है, ये एक जो लेंस का एक परावर्तक पृष्ठ किसी न किसी गोले का भाग होगा, किसी न किसी गोले का भाग होगा, और जो दूसरा परावर्तक पृष्ठ प्यारे बच्चों ये भी किसी न किसी गोले का भाग होगा, ये भी किसी न किसी गोले का भाग होगा। तो इस गोले का केंद्र इसका वक्रता केंद्र कहलाया, और इस गोले का केंद्र प्यारे बच्चों इसका ये सी वन है, ये सी टू है, समझ रहे हैं ना, ये सी वन और ये सी टू है, यानी दो पृष्ठ से मिलकर बना हुआ है और दोनों पृष्ठों के कहीं ना कहीं वक्रता केंद्र होंगे। क्यों? क्योंकि ये किसी ना किसी गोली भाग का है और उस गोली भाग का केंद्र जो है वक्रता केंद्र कहलाता है। इस प्रकार से यहां पर प्यारे बच्चों बनाया गया एक दर्पण, और दर्पण में क्या देखा गया कि इसका वक्रता केंद्र यहां पर है और इसका वक्रता केंद्र यहां पर है, सी वन और सी टू। तो जो आपका लेंस है इसके दोनों पृष्ठों के वक्रता केंद्र को मिलाने वाली जो रेखा है वो मुख्य अक्ष कहलाती है। किसी लेंस में यदि लेंस हमारे पास किसी लेंस के दोनों पृष्ठों के वक्रता केंद्रों को, किसी लेंस के दोनों पृष्ठों के वक्रता केंद्रों को मिलाने वाली जो रेखा होती है प्यारे बच्चों, काल्पनिक रेखा, वो क्या कहलाती है? मुख्य अक्ष कहलाती है। ये लेंस के लिए है, दर्पण की नहीं है। लेंस के दोनों पृष्ठों के वक्रता केंद्रों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा मुख्य अक्ष कहलाती है। लेंस होना चाहिए प्यारे बच्चों, लेंस में दो पृष्ठ हैं, ठीक है, दोनों पृष्ठों का जो केंद्र होगा वो अलग-अलग होगा और दोनों केंद्रों को मिला देंगे तो मुख्य अक्ष बन जाएगा। अगला हमारा है प्रकाशिक केंद्र। प्रकाशिक केंद्र किसे कहते हैं? यदि लेंस से निर्गत किरण आपतित किरण के समांतर है, फिर समझिएगा, यानी हमारे पास एक लेंस है और लेंस में कोई प्रकाश किरण गुजर रही है और जाने के फलस्वरूप वो निर्गत होगी, और निर्गत होने के फलस्वरूप ऐसा निर्गत हो कि जिस प्रकार से आपतित हो रही उसी के समांतर हो। ठीक है, फिर समझिएगा, लेंस से निर्गत किरण आपतित किरण के समांतर है तो अपवर्तित किरण मुख्य अक्ष के जिस बिंदु पर काटती है उस बिंदु को लेंस का प्रकाशिक केंद्र कहने, कहते हैं। कहने का मतलब ये हुआ कि यदि आपतित हुई वो किरण और जो निर्गत हुई लास्ट में वो किरण एक दूसरे के समांतर होना चाहिए। हम एक डायग्राम बनाते हैं जिसमें आप समझ पाओगे कि वाकई में क्या है। ठीक है, जैसे प्यारे बच्चों एक हम लेंस बनाते हैं, ये हमारा लेंस है, ये हमारा लेंस है, इसका यहाँ पे एक मुख्य अक्ष हो गया। प्रकाश किरणें इस पर आपतित होती है। जैसे मान के चलता हूं यहाँ पे आपतित हुई प्यारे बच्चों, और फिर अपवर्तन के फलस्वरूप ऐसे चलेगी, अपवर्तन हुआ यहाँ पे ऐसे हो गई, ठीक है। फिर प्यारे बच्चों ये जब विरल माध्यम में जाएगी, विरल माध्यम में तो फिर से ऐसे हो जाएगी। तो ये जो किरण है आपतित किरण और निर्गत किरण एक दूसरे के समांतर है कि नहीं? जी हाँ, देख सकते हैं ये एक दूसरे के समांतर है। तब ये जहां पे काटेगी वही उसका प्रकाशिक केंद्र कहलाएगा। जिस बिंदु पर काट दे, जैसे वो बिंदु पर यहाँ पर प्रतिच्छेद करे, मुख्य अक्ष के जिस बिंदु पर वो प्रतिच्छेद करेगी मिलेगी, वही उसका प्रकाशिक केंद्र कहलाता है। ठीक है, फिर से कहा गया ये आपके पास परावर्तक पृष्ठ लेंस है और इसमें आपतित किरण पर बच्चों निर्गत किरण, आपतित किरण और निर्गत किरण, फिर समझिए आपतित किरण और निर्गत किरण यदि एक दूसरे के समांतर है तो आपतित किरण मुख्य अक्ष के जिस बिंदु पर मिलेगी वही उसका प्रकाशिक केंद्र होगा। समझ गए प्रकाशिक केंद्र किसे कहेंगे? यानी कोई प्रकाश किरण आपतित हो रही है, फिर अपवर्तन हो रहा है लेंस के अंदर, फिर प्यारे बच्चों निर्गत हो रहा है, और निर्गत होने के बाद वो यदि आपतित किरण के समांतर हो जाए तब मुख्य अक्ष के जिस बिंदु को काटती हुई निकलती है उसे कहते हैं प्रकाशिक केंद्र। क्या बोलते हैं? प्रकाशिक केंद्र। इसके बाद हमारा आता है प्यारे बच्चों मुख्य फोकस। मुख्य फोकस दो प्रकार से होता है, एक प्रथम मुख्य फोकस और एक द्वितीय मुख्य फोकस। एक प्रथम मुख्य फोकस और एक द्वितीय मुख्य फोकस। मान के चलते हैं स्टूडेंट हमारे पास एक लेंस है, वो उत्तल लेंस है, और उत्तल लेंस में किसी बिंदु से कई सारे प्रकाश किरणें आपतित होती हैं और अपवर्तन के फलस्वरूप मुख्य अक्ष के समांतर दिशा में चली जाती हैं। तो जो हमारा बिंदु होता है उसे हम कहते हैं प्यारे बच्चों क्या? प्रथम मुख्य फोकस। फिर समझिएगा, मान के चलते हैं हमारे पास एक मुख्य अक्ष है, ये हमारे पास तो दर्पण है, मुख्य अक्ष में से एक बिंदु है और इस बिंदु से कई सारे प्रकाश किरणें है ना लेंस पर आपतित हो रही हैं। हमारे पास उत्तल लेंस है, उत्तल लेंस पर आपतित हो रही हैं और अपवर्तन के फलस्वरूप मुख्य अक्ष के समांतर चली जाती है, मुख्य अक्ष के समांतर चली जाती है, तो उस बिंदु को हम कहते हैं प्रथम मुख्य फोकस। यानी प्रथम मुख्य फोकस मुख्य अक्ष का वह बिंदु है जिस बिंदु से प्रकाश किरणें लेंस पर आपतित होती है और अपवर्तन के फलस्वरूप मुख्य अक्ष के समांतर चली जाती है। समझ गए कुछ? हमारे पास एक दर्पण है, दर्पण सॉरी हमारे पास एक लेंस है और लेंस पे एक मुख्य अक्ष है और मुख्य अक्ष में कोई बिंदु है, उस बिंदु से कई सारे प्रकाश किरणें लेंस पर आपतित होती है, अपवर्तन के फलस्वरूप मुख्य अक्ष के समांतर चली जाती है, तो उस बिंदु को हम कहते हैं प्रथम मुख्य फोकस। क्या बोलेंगे? प्रथम मुख्य फोकस। समझ गए? जैसे यहां पर प्यारे बच्चों ये हम मान सकते हैं ये कि कई सारे प्रकाश किरणें आती हैं और अपवर्तन के फलस्वरूप समांतर चली जाती हैं। इसको हम आगे बढ़ाएंगे तो ये आपका F1 प्रथम मुख्य फोकस कहलाएगा। अवतल लेंस के लिए क्या है? अवतल लेंस के लिए। और सेम इसके अपोजिट सेम इसके अपोजिट द्वितीय फोकस होगा, है ना, यानी द्वितीय मुख्य फोकस होगा। प्रथम मुख्य फोकस आपने क्या समझा कि किसी भी मुख्य अक्ष पे स्थित वह बिंदु जिस बिंदु से प्रकाश किरणें लेंस पर आपतित होती है और अपवर्तन के फलस्वरूप या अपवर्तन के बाद मुख्य अक्ष के समांतर चली जाती है, उसे कहते हैं प्यारे बच्चों प्रथम मुख्य फोकस। यानी प्रथम मुख्य फोकस मुख्य अक्ष का ही एक बिंदु है जहां से प्रकाश किरणें लेंस पर आपतित होती है और अपवर्तन के फलस्वरूप मुख्य अक्ष के समांतर चली जाती है। और दूसरा जो है इसका अपोजिट द्वितीय मुख्य फोकस, तो देखिएगा मुख्य अक्ष के समांतर आपतित किरणें लेंस से अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के जिस बिंदु से होकर जाती है अथवा जिस बिंदु से होकर आती हुई प्रतीत होती है उस बिंदु को लेंस का द्वितीय मुख्य फोकस कहते हैं। सेम था, थोड़ा सा अपोजिट है, समझ रहे हैं ना, थोड़ा सा अपोजिट है। द्वितीय मुख्य फोकस, प्रथम मुख्य फोकस क्या था, एक बिंदु था जहां से प्रकाश किरणें चल रही थी और अपवर्तन के फलस्वरूप समांतर हो जाती थी। लेकिन प्यारे बच्चों द्वितीय मुख्य फोकस यहां पर आ, आती हुई समांतर किरणें मुख्य अक्ष के समांतर जो भी किरणें आएंगी और अपवर्तन के फलस्वरूप जिस बिंदु से होकर जाएगी या आती हुई प्रतीत होगी उसे हम कहेंगे द्वितीय मुख्य फोकस। जैसे यहां पर मान के चलते हैं प्यारे बच्चों, हमारे पास एक उत्तल लेंस है और उत्तल लेंस में मुख्य अक्ष के समांतर कई सारे प्रकाश किरणें आ रही हैं और अपवर्तन के फलस्वरूप एक निश्चित बिंदु से होकर जाती है जिसे कहते हैं प्यारे बच्चों क्या बोलते हैं, द्वितीय मुख्य फोकस। क्या बोलते हैं, द्वितीय मुख्य फोकस। तो प्रथम मुख्य फोकस एक बिंदु था जहां से प्रकाश किरणें चलती थी और अपवर्तन के फलस्वरूप मुख्य अक्ष के समांतर होकर जाती थी। लेकिन जो हमारा द्वितीय मुख्य फोकस है वो कैसा है, तो मुख्य अक्ष के समांतर प्रकाश किरणें आपतित हो रही प्यारे बच्चों और अपवर्तन के फलस्वरूप जिस मुख्य अक्ष के जिस बिंदु से होकर जाती है उसे कहते हैं हम द्वितीय मुख्य फोकस। तो ये आपका उत्तल लेंस है और ये आपका अवतल लेंस है और यहाँ पर मुख्य अक्ष के समांतर प्रकाश किरणें आपतित होती है और अपवर्तन के फलस्वरूप चले जाते हैं प्यारे बच्चों। लेकिन इसको पीछे बढ़ाते हैं तो ये हमारा द्वितीय मुख्य फोकस आ जाता है। लेकिन उत्तल लेंस के लिए तो सीधा सिंपल है, समांतर किरणें आपतित होती है और अपवर्तन के फलस्वरूप एफ टू से, एफ टू से होकर जाती है, तो एफ टू जो आपका है वो द्वितीय मुख्य फोकस हो गया। ठीक है, क्लियर है। यदि हम फोकस दूरी की बात करें तो फोकस दूरी भी सेम, फोकस बिंदु आपका पता है एफ वन एफ टू, प्रकाशिक केंद्र से बीच की दूरी उसकी क्या कहलाएगी, फोकस दूरी कहलाएगी। तो इस प्रकार से प्यारे बच्चों आपका कंप्लीट है। थोड़ा सा यदि परिभाषा देखना है तो देख सकते हैं फोकस दूरी की, कि लेंस के प्रकाशिक केंद्र और प्रथम मुख्य फोकस के बीच की दूरी के लेंस की प्रथम फोकस दूरी कहेंगे। अब आपको पता है फोकस दूरी प्रथम फोकस दूरी होगी, द्वितीय फोकस दूरी। क्यों क्यों होगी प्यारे बच्चों, क्योंकि आपको पता है प्यारे बच्चों आपने देखा प्रथम मुख्य फोकस और द्वितीय मुख्य फोकस, प्रथम मुख्य फोकस तो प्रथम मुख्य फोकस से प्रकाशिक केंद्र के बीच की दूरी प्रथम फोकस दूरी कहलाएगी और जो आपका द्वितीय मुख्य फोकस से प्रकाशिक केंद्र के बीच की दूरी द्वितीय फोकस दूरी कहलाएगी।
तो द्वितीय फोकस दूरी की परिभाषा लिख सकते हैं आप लोग कि लेंस के प्रकाशिक केंद्र और द्वितीय मुख्य फोकस के बीच की दूरी को लेंस की द्वितीयक फोकस दूरी कहते हैं। मुख्य फोकस जो भी होगा, प्रकाशिक केंद्र के बीच की दूरी फोकस दूरी कहलाएगी। फोकस समतल देख सकते हैं कि लेंस के दो फोकस तल होते हैं, प्रथम फोकस समतल और द्वितीय फोकस समतल। ठीक है, तो सब प्यारे बच्चों जैसे प्रथम मुख्य फोकस था उसी प्रकार से द्वितीय मुख्य फोकस है। प्रथम फोकस समतल भी होता है, द्वितीय फोकस समतल भी होता है। तो इनको पढ़ने की जरूरत नहीं है, यदि पढ़ना है तो लिख सकते हैं आप परिभाषा, है ना प्यारे बच्चों। लेकिन जो आपका लेंस का है, लेंस कितने प्रकार के होते हैं तो इनको जानना बहुत जरूरी है। फोकस दूरी, मुख्य फोकस, इनको भी जानना जरूरी है। और यहाँ पर प्यारे बच्चों जो अवतल लेंस होता है उसे अपसारी लेंस भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा। और जो उत्तल लेंस होता है उसे अभिसारी लेंस कहते हैं। तो अवतल लेंस को अपसारी लेंस के नाम से जाना जाता है। अगले वीडियो में हम चर्चा करेंगे प्यारे बच्चों जो आपका उत्तल लेंस होता है उसके द्वारा कितने प्रतिबिंब और कैसे बनाए जा सकते हैं। उम्मीद करता हूं आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।